तो चलिए स्टूडेंट्स आज शुरू करते हैं बेटा अपनी नेक्स्ट UNIT जिसका नाम है CHEMICAL KINETICS। अब इस UNIT को शुरू करने से पहले आप प्लस वन की थर्मोडायनेमिक्स को थोड़ा याद करें। आपसे अगर कोई ये पूछे कि थर्मोडायनेमिक्स आपको क्या इंफॉर्मेशन देता है, तो आप क्या कहेंगे कि थर्मोडायनेमिक्स सर हमें ये इंफॉर्मेशन देता है कि गिवन कंडीशंस पर वो गिवन प्रोसेस फिजिबल होगा या नहीं होगा, यानी प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा या नहीं होगा। इसका हमें पता सर गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू से चलता है। अगर गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू माइनस में आती है तो प्रोसेस फिजिबल होगा, अगर वो माइनस में नहीं आती है, प्लस आ जाती है, तो प्रोसेस फिजिबल नहीं होगा। बिल्कुल सही बात है, यही चीजें होती हैं। लेकिन थर्मोडायनेमिक्स की कोई डीमेरिट है क्या स्टूडेंट्स, कोई लिमिटेशन है क्या? बिल्कुल है। अगर आपको वो ये बताता है कि गिवन प्रोसेस फिजिबल है या नहीं है, ये हमें बताता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन क्या आपको वो ये बताता है कि ये जो प्रोसेस फिजिबल है ये कितने रेट से होगी, ये कितनी फास्ट होगी, ये कितनी स्लो होगी, कभी ये इंफॉर्मेशन देता है? बिल्कुल नहीं देता है। हमने थर्मोडायनेमिक्स के तीनों लॉज पढ़ लिए, उसके बावजूद हमें इस चीज का आंसर नहीं मिला है कि गिवन प्रोसेस कितनी रेट से प्रोसीड होगा। कहीं ये बहुत स्लो रिएक्शन तो नहीं होगी, कहीं मेरा इसमें समय खराब तो नहीं हो जाएगा कि मैं इस प्रोसेस के भरोसे बैठ जाऊं उस प्रोडक्ट को ऑब्टेन करने के लिए और ये बहुत लंबा प्रोसेस चल पड़े। समझ रहे हैं? तो आप इस चीज का ध्यान रखना, हमें इंफॉर्मेशन थर्मोडायनेमिक्स से बिल्कुल नहीं मिली है कि प्रोसेस का रेट क्या है। इसके लिए हमें पढ़ना पड़ता है CHEMICAL KINETICS को। तो CHEMICAL KINETICS केमिस्ट्री की वो ब्रांच होती है बेटा जिसमें हम प्रोसेस के किसी रिएक्शन के रेट के बारे में पढ़ते हैं कि उस रिएक्शन की, उस प्रोसेस की क्या रेट होने वाली है और उस रेट को बढ़ा सकते हैं क्या, घटा सकते हैं क्या, यानी जो फैक्टर्स उस पर इंपोज होते हैं, जो अपना इन्फ्लुएंस डालते हैं, उन फैक्टर्स को भी पढ़ना है। साथ ही साथ हमें यह भी पढ़ना है कि वो रिएक्शंस किस मैकेनिज्म के थ्रू प्रोसीड होंगी। समझ में आ गया? क्योंकि कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो multi reactions, multi steps reactions होती हैं, कुछ डायरेक्ट स्टेप में हो जाती हैं। तो जो मल्टी स्टेप रिएक्शंस होती हैं उनका मैकेनिज्म पढ़ना बड़ा जरूरी होता है, जो कि इस चैप्टर में पढ़ा जाएगा। तो आप शुरुआत ऐसे करना कि जो थर्मोडायनेमिक्स होती है, thermodynamics give us information, give us information about feasibility, about feasibility, जिसको आप ये भी कह सकते हैं बेटा फिजिबिलिटी या स्पॉन्टेनिटी।
यानी किसी रिएक्शन की, किसी प्रोसेस की फिजिबिलिटी और स्पॉन्टेनिटी की इंफॉर्मेशन तो थर्मोडायनेमिक्स देता है, but does not give any information, does not give any information about rate of that process या that reaction. हमें वो इंफॉर्मेशन नहीं देता है, does not give any information about rate of that process और that reaction. इसीलिए हम CHEMICAL KINETICS को पढ़ते हैं। तो CHEMICAL KINETICS क्या होती है? तो CHEMICAL KINETICS होती है बेटा ब्रांच। अब किसकी ब्रांच है? ऑब्वियसली केमिस्ट्री आपको पढ़ा रहा हूं मैं, तो केमिस्ट्री की ब्रांच है, फिजिकल केमिस्ट्री का ब्रांच है, राइट। तो CHEMICAL KINETICS means branch of physical chemistry, branch of physical chemistry. अब किसके साथ डील करना है, किसको पढ़ना है? Which deals with, which deals with, किसके साथ डील करना है बेटा? Rate of reaction, which deals with rate of reactions. और, और किससे डील करना है? और किससे डील करना है बेटा? Deals with rate of reactions. और किससे डील करना है? कौन कौन से फैक्टर्स रेट पर काम करते हैं? Factors affecting, factors affecting rate of a reaction. अब सिर्फ यही चीज सर कि रेट पर ही काम करता है या कौन कौन से फैक्टर्स रेट पर काम करते हैं, सिर्फ इसी चीज पे काम करता है? नहीं, मैंने आपको बताया also deals with, it also deals with mechanisms, also deals with mechanisms through which reactions proceed. तो आपको यह ध्यान रखना है। तो हमें रिएक्शंस की रेट के बारे में पढ़ना है इस चैप्टर में, रेट को कम ज्यादा करने का तरीका यानी फैक्टर्स को पढ़ना है हमें, और क्या पढ़ना है बेटा? हमें मैकेनिज्म्स पढ़ने हैं जिसके थ्रू रिएक्शंस होती हैं। I think definition सबको क्लियर है, सबको क्लियर है कि CHEMICAL KINETICS में किसको पढ़ना है। कुल मिलाकर हमारा ज्यादा कंसंट्रेशन रहेगा रिएक्शंस की स्पीड पर, जिसको मैंने रेट ऑफ अ रिएक्शन बोला है, राइट। तो हम शुरुआत चैप्टर की यहीं से करेंगे कि रेट ऑफ अ रिएक्शन क्या होता है।
ये रेट क्या होता है रिएक्शन का? Rate of a reaction. In simple words you can also say speed of a reaction, speed of a reaction. ठीक है, तो रेट से क्या मतलब है आपका, स्पीड से क्या मतलब है आपका रिएक्शन के, उसके बारे में पढ़ते हैं। चलिए, तो मैं आपसे अगर पूछूं कि एक रिएक्शन है बेटा वो 15 सेकंड्स में कंप्लीट हो जाती है, एक कोई और रिएक्शन है वो 30 सेकंड्स में कंप्लीट हो जाती है, तो आपको क्या लगता है किसका रेट ज्यादा है, यानी किसकी स्पीड ज्यादा है? ऑब्वियसली जिसने सर शॉर्ट टाइम इंटरवल में रिएक्शन को कंप्लीट कर लिया, ऐसी रिएक्शंस ही रेट ज्यादा रखती हैं। क्लियर है? क्लियर है? थोड़ा और खोलकर, थोड़ा और एक्सप्लोर करके आपको बताता हूं। देखिए बेटा, इस दुनिया में ना इनफाइनाइट मैनी रिएक्शंस हैं, बहुत ज्यादा रिएक्शंस हैं। कुछ ऐसे रिएक्शंस भी हैं जिसके बारे में अभी कोई जानकारी भी नहीं है, राइट। कुछ ऐसे रिएक्शंस भी हैं जो अंडर ऑब्जर्वेशंस, अंडर स्टडी चल रही हैं, अंडर रिसर्च चल रही हैं, और कुछ ऐसे रिएक्शंस हैं जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपने केमिस्ट्री पढ़ते वक्त कभी ऐसे रिएक्शंस से डील किया है जो बहुत फास्ट हो जाती हैं? कभी ऐसे रिएक्शंस के बारे में पढ़ा है जिसके बारे में कहा गया हो भैया ये तो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में ही खत्म हो जाएगी, कि जैसे ही मिक्स किया तैसे ही रिएक्शन हो गई? ऐसे रिएक्शंस भी होती है, बिल्कुल होती हैं। ऐसे रिएक्शंस को वेरी फास्ट रिएक्शंस बोलते हैं या इंस्टेंट रिएक्शंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेरी फास्ट रिएक्शंस या इंस्टेंट रिएक्शंस। मेरा सवाल आपसे ये है, क्या ऐसे रिएक्शंस का रेट निकालना आसान है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में ही रिएक्शन को कंप्लीट कर लिया, उसकी स्पीड इतनी ज्यादा है शायद मेजरेबल ना हो। इतना डिफिकल्ट रहता है, इतना चैलेंजिंग रहता है। लेकिन टेक्नोलॉजीज जैसे जैसे एडवांस हो रही हैं, हमारे पास लेजर टेक्निक है जिससे हम वेरी फास्ट रिएक्शंस का भी रेट निकाल सकते हैं, राइट। कुछ ऐसे रिएक्शंस भी होती हैं बेटा जो हो रही हैं या नहीं हो रही हैं पता ही नहीं चलता है, इतना ज्यादा समय लेते हैं। जैसे मैं आपसे बोलूं कि रस्टिंग हो रहा है, मेटल का रस्टिंग हो रहा है, तो मेटल का जो रस्टिंग होता है, मेटल पे जो रस्ट लगता है, उस रस्ट को कंप्लीट होने में या उसमें चेंजेस आने में काफी समय लगता है। इतने में बंदा ये सोच बैठेगा कि यहां थोड़ी कोई रिएक्शन हो रही है, और बाद में जब महीनों बाद उसको पता चलेगा कि रस्ट लगना शुरू हो गया, कहेगा वो अरे रिएक्शन होना शुरू हो गई है। लेकिन जो वो आज देख रहा है वो पता नहीं कब से हो रहा था, लेकिन ऑब्जर्वेशन अब हुआ है। तो ऐसे रिएक्शंस भी होती हैं। यानी रिएक्शंस का रेट निकालना आसान नहीं है, बड़ा चैलेंजिंग होता है, बड़ा चैलेंजिंग होता है। हम आमतौर पर वही रिएक्शंस पढ़ते हैं जो मॉडरेट रिएक्शंस कहलाती हैं, जिनका रेट ना तो बहुत ज्यादा होता है ना बहुत कम होता है। ठीक है, मॉडरेट रेट होता है, मेजरेबल होता है। ऐसे रिएक्शंस को इस चैप्टर में पढ़ा भी जाएगा। आप ये तो मान ही लीजिए कि वेरी फास्ट रिएक्शंस को तो इस चैप्टर में भैया हम पढ़ेंगे नहीं, because हम काम करेंगे न्यूमेरिकल एप्लीकेशंस पर, और न्यूमेरिकल एप्लीकेशंस पर वेरी फास्ट रिएक्शंस खरी नहीं उतरेंगी, हम कर ही नहीं पाएंगे वो। ठीक है, अब मुद्दे पर आते हैं, दुनिया में चाहे कितनी रिएक्शंस हो, रेट निकालते कैसे हैं, ध्यान से सुनिएगा। समय के साथ, ध्यान से सुनिएगा, समय के साथ रिएक्टेंट, समय के साथ रिएक्टेंट अपना अमाउंट, अपना अमाउंट क्या करता जाएगा, कम करता जाएगा। अपना अमाउंट क्या करता जाएगा, कम करता जाएगा। उसी पर्टिकुलर टाइम में, उसी इंस्टेंट पे प्रोडक्ट का अमाउंट बढ़ता जाएगा। समझ में आ गया? रिएक्टेंट जिस रेट से खत्म होता जाएगा, प्रोडक्ट उसी रेट से बनता जाएगा। इतना सबको क्लियर होता है। जिस रेट से रिएक्टेंट घटता जाएगा उसी रेट से प्रोडक्ट बढ़ता जाएगा। तो what is rate of a reaction? Yes, rate of a reaction होता है कि रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में क्या चेंज आया है per unit time. Particular time पर कितना कंसंट्रेशन में बदलाव आया है उसी को रेट बोलते हैं। अगर बदलाव जल्दी जल्दी आ रहा है तो रेट ज्यादा है, बदलाव धीरे धीरे आ रहा है तो रेट कम है। तो what is rate of a reaction? It is defined as, it is defined as change in, it is defined as change in concentration of reactant या रिएक्टेंट्स, एक भी हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकता है, और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट एक भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, per unit time, per unit time. तो ये बेटा जी रेट होता है कि आप रिएक्टेंट को देखें सिर्फ या प्रोडक्ट को देखें सिर्फ, ठीक है, किसी एक को देख लें, उसमें कंसंट्रेशन में पर यूनिट टाइम क्या चेंज हो रहा है वही रेट होता है। वही क्या होता है बेटा, rate. That is rate of reaction. ध्यान से देखिएगा बेटा, rate of reaction is equal to change in concentration of R और P. What is R, what is P, अभी बताता हूं। Upon time taken, upon time taken. जैसे मैं कहूं कि मेरे पास एक रिएक्शन है, for a reaction, for a reaction R gives us P. मेरे पास एक रिएक्शन है जिसमें आर गिव्स अस पी, एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन मान लेते हैं जिसमें आर हमारा रिएक्टेंट है और पी हमारा प्रोडक्ट है। तो रिएक्टेंट को देख लो चाहे प्रोडक्ट को देख लो, उसकी कंसंट्रेशन में जो बदलाव आएगा टाइम को कंसिडर करते हुए उसे ही रेट बोलते हैं। उसे ही बेटा जी क्या बोलते हैं, रेट बोलते हैं। अब ये कंसंट्रेशन कौन सी होती है ये भी ध्यान रखना, this is molar concentration. लिखो तो बहुत अच्छा है, नहीं लिखो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। Change in molar concentration of reactant और product upon time taken, upon time taken. तो what should be the unit बेटा जी?
What should be the unit of rate of a reaction? Reaction rate का UNIT आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, बता दीजिए क्या होना चाहिए। देखिए बेटा, ऊपर कंसंट्रेशन है, नीचे टाइम है, ऊपर कंसंट्रेशन है, नीचे टाइम है, और मोलर कंसंट्रेशन UNIT होती है मोल पर लीटर, टाइम की होती है सेकंड, तो UNIT हो गई mole litre inverse second inverse, जिसको आपको हमेशा ध्यान रखना है, mole litre inverse second inverse. Clear हुआ? क्लियर हुआ? अब बच्चा बोलेगा सर चेंज मतलब डिक्रीज इंक्रीज ही होता है ना। मैं बोलूँगा ऑब्वियसली बेटा चेंज मतलब डिक्रीज इंक्रीज होता है। हाँ, अगर सिर्फ रिएक्टेंट लिखोगे तो डिक्रीज इन कंसंट्रेशन, क्योंकि रिएक्टेंट कम होता जाता है, और अगर प्रोडक्ट लिखोगे तो इंक्रीज इन कंसंट्रेशन। समझ में आ गया? अगर इसको मैं यहां आगे बढ़ाकर ले जाऊं, आगे बढ़ाकर ले जाऊं, तो मैं कहूं in terms of reactants, in terms of reactants rate of reaction, rate of reaction is equal to decrease in concentration of reactant upon time taken, upon time taken. एक बात तो ये, और ये भी कह सकता हूं in terms of products, in terms of products, अगर प्रोडक्ट्स के डाटा के हिसाब से रेट निकाल सकते हो तो भी बता दोगे, बताइए। Rate of reaction is equal to, बेटा जी आपके ऊपर छोड़ता हूं मैं, मुझे बता दीजिए फॉर्मूला क्या होना चाहिए। अगर रिएक्टेंट के टर्म्स में लिखोगे तो डिक्रीज इन कंसंट्रेशन, कितना डिक्रीज हो रहा है, और प्रोडक्ट के टर्म्स में लिखोगे तो क्या होगा बेटा, increase in concentration of products upon time taken. समझ में आ गया? चाहे इस फॉर्मूले से UNIT निकाल लो, चाहे इस फॉर्मूले से निकाल लो, UNIT तो वही रहेगी, mole litre inverse second inverse. If you if you are considering reactant और प्रोडक्ट, आप कंफर्म नहीं है कि, अ, सामने वाले को रिएक्टेंट बताऊं सिर्फ या प्रोडक्ट बताऊं, तो आप चेंज से काम चलाएं। अगर आप सिर्फ रिएक्टेंट के डाटा से काम चलाना चाहते हो तो डिक्रीज वर्ड आएगा, और अगर प्रोडक्ट के डाटा से काम चलाना चाहते हो तो इंक्रीज आएगा। तो this is rate of a reactions definition. This is the formula. You can divide this formula in two way, in terms of reactant, in terms of products, and this is the unit of rate of reaction, that is mole liter inverse second inverse. I hope कि ये सबको क्लियर है। आपको CHEMICAL KINETICS की डेफिनेशन क्लियर है, उसमें जो रेट आता है आपको वो क्लियर है। जब हम रेट समझ लेंगे फिर हम फैक्टर्स पढ़ेंगे, factors affecting rate of a reaction. I hope सबको क्लियर है। ओके, चलिए बेटा, तो इसको रब कर देते हैं जो कुछ भी बोर्ड पे लिखा हुआ है। <clears throat> बस इस चीज का ध्यान रखना कि जब आप रिएक्टेंट्स के हिसाब से फॉर्मूला लिखो तो डिक्रीज आएगा, और अगर आप प्रोडक्ट्स के हिसाब से लिखो तो क्या बेटा जी क्या आएगा, इंक्रीज आएगा। तो क्या ये सही बात है कि जिस रेट पर घटाव होगा उसी रेट पे प्रोडक्ट्स में बढ़ाव होगा? ठीक है, आमतौर पर ऐसे कहा जाता है। मतलब कि मैं ऐसे कह सकता हूं, फाइनली आप इसको ध्यान रख सकते हैं, that is rate of disappearance. Disappearance समझते हैं ना, गायब होना, जिस रेट से गायब हो रहा है। अच्छा जी बेटा, गायब कौन हो रहा है? रिएक्टेंट्स। जिस रेट से गायब हो रहे हैं बेटा, क्या वो बराबर है उसी रेट से प्रोडक्ट्स भी बन रहे हैं? बिल्कुल बेटा जी, उसी रेट से क्या बन रहे हैं बेटा, प्रोडक्ट। तो rate of, rate of appearance of products, इस चीज को आप ध्यान रखना, आमतौर पर यह होता है जिस रेट से रिएक्टेंट डिसअपियर होते हैं उसी रेट से प्रोडक्ट अपीयर होते हैं, आमतौर पर ऐसा होता है इन जनरल, राइट। क्लियर है ना बेटा? इस वर्ड को लेकर कंफ्यूज मत होना, इसका मतलब ही मूवमेंट होता है, सब जानते हैं। काइनेटिक्स वर्ड कहां से ओरिजिनेट हुआ है? कहां से ओरिजिनेट हुआ है बेटा? काइनेसिस से। और काइनेसिस मतलब क्या होता है? काइनेसिस मतलब क्या होता है बेटा? मूवमेंट होता है। क्या होता है? मूवमेंट होता है। I hope सबको क्लियर कि काइनेटिक्स वर्ड काइनेसिस से लिया गया। काइनेसिस एक ग्रीक वर्ड है, ठीक है, और इसका मतलब मूवमेंट होता है, ठीक है। तो आप मुझे अब थोड़ा सोच समझकर बताना कि रेट तो डेफिनेशन सबको क्लियर है, क्या दुनिया में जितनी भी रिएक्शंस हैं सभी एक ही तरीके से होती हैं? एक ही तरीके से मतलब क्या सभी बराबर टाइम इंटरवल्स पर होती हैं? क्या सभी बहुत ज़्यादा समय लेती हैं, या सभी बहुत कम समय लेती हैं, या सभी मॉडरेट होती हैं? नहीं सर, कुछ रिएक्शंस फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में हो जाते हैं, कुछ रिएक्शंस बहुत ज़्यादा समय लेती हैं सर, महीने, दो महीने, तीन महीने, साल भी लग जाते हैं, सौ साल, दो सौ साल भी हो जाते हैं, हमें चेंजेस तब देखने को मिलते हैं, ऐसा भी होता है बेटा। और कुछ रिएक्शन सर ऐसे भी होती हैं जो मेजरेबल होती हैं, जिसको हम लेबोरेटरी में मेजर कर सकते हैं, ऐसे रिएक्शंस को मॉडरेट रिएक्शंस बोलते हैं। इसको ना दिमाग में रखना कि तीन तरह की रिएक्शंस होती हैं स्पीड के हिसाब से, और जिसको स्टडी करना डिफिकल्ट होता है, चैलेंजिंग होता है, ये वो रिएक्शंस होती हैं जो बहुत फास्ट होती हैं, और ये वो रिएक्शंस होती हैं जो बहुत स्लो होती हैं। सो हमारे लिए कंफर्टेबल जोन में वही रिएक्शंस होती हैं जो मॉडरेट होती हैं, ये दिमाग में रखना, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे। अब मेरे पास सपोज करिए एक रिएक्शन है, ठीक है, उस रिएक्शन को कंप्लीट होने में 15 सेकंड्स लगते हैं, 15 सेकंड्स। मैं आपको टाइम दिखा देता हूं, ये 1 second, 2 second, 3 second, 4 second, 5 second, so up to 15 second, right. तो कोई रिएक्शन है बेटा, ठीक है, रिएक्शन है, मान लीजिए रिएक्टेंट है, ये रिएक्टेंट है, एक सेकंड पे ऐसा है, ठीक है, दो सेकंड पे ऐसा हो जाएगा, तीन सेकंड में बेटा ऐसा हो जाएगा, सपोज कर लीजिए, ठीक है, चार सेकंड पे ऐसा हो जाएगा, पाँच सेकंड पे ऐसा हो जाएगा, छह सेकंड पे ऐसा हो जाएगा, सात सेकंड पे ऐसा हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से साइज घटता जाएगा। मेरा सवाल आपसे ये है, थोड़ा सोच समझ कर बताना, क्या ये जो घटाव है एक सेकंड बाद जो आपको दिखाई दे रहा है चेंजेस, क्या वो समान दिख रहा है तुम्हें? कंफ्यूजन, कंफ्यूजन है, चलो इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं। पहले मैं उनके नाम ही तुम्हें बताता हूं, फिर एग्जाम्पल में लेता हूं, ऐसा ही एग्जाम्पल लूंगा मैं, ठीक है। चलिए तो हम बात करते हैं रेट को एक्सप्रेस करने की। बात आती है अब how to, how to express rate of a reaction. बेटा जी बस इस चीज का ध्यान रखना, अभी जो एग्जाम्पल मैंने तुम्हें डेमोन्स्ट्रेट करवाने की कोशिश की है वो अभी दिमाग में लेकर रखना, ठीक है, कि सर क्या पूछना चाह रहे थे। How to express rate of a reaction, उसका आंसर मैं अभी लूंगा, ठीक है। अभी फिलहाल ये हेडिंग है कि how to express rate of reaction, कि रिएक्शन के रेट को एक्सप्रेस कैसे किया जाए। तो आप कहोगे there are two ways to express rate of a reaction. Reaction को, रिएक्शन की जो रेट होती है उसको एक्सप्रेस करने के हमारे पास दो तरीके होते हैं। एक तरीके को एवरेज रेट एक्सप्रेशन बोलते हैं और दूसरे तरीके को इंस्टेंटेनियस रेट एक्सप्रेशन बोलते हैं। यानी आप रेट को एवरेज रेट की टर्म्स में दिखाते हो या आप रेट को इंस्टेंटेनियस रेट की टर्म्स में दिखाते हो। तो how to express rate of a reaction में आप ऐसे कहते हैं, rate of a reaction, rate of a reaction is expressed in two ways. दो तरीकों से निकाल सकते हैं आप रेट को, ठीक है। एक तरीका क्या होता है, दूसरा तरीका क्या होता है। एक तरीका होता है जब रिएक्शन कंप्लीट हो गई है, मतलब ध्यान से देखना मैं क्या लिख रहा हूं, ठीक है, पढ़ पा रहे हो। एक तो तरीका होता है रेट को डिटरमाइन तब किया जाए जब रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, determination of rate when reaction has been completed, okay. And दूसरा होता है Determination of rate at any instant of time. जैसे फिजिक्स में होता है बेटा, फिजिक्स में क्या होता है, आपको स्पीड निकालनी है, तो स्पीड निकालने के आपको दो कंडीशंस हो सकती हैं उस न्यूमेरिकल्स में। एक तो मान लीजिए कि कार है टाउन ए से टाउन बी जा रही है, तो ए और बी के बीच में ना 60 किलोमीटर का गैप है। ध्यान से सुनना एग्जांपल, ए और बी टाउन के बीच में 60 किलोमीटर का अंतर है, 60 किलोमीटर का गैप है। जब वो टाउन बी पर पहुँच गई तब एक ऑब्जर्वर जो था टाउन बी पे जो खड़ा था उसने उसकी स्पीड निकालने की कोशिश की, तो उसको डिस्टेंस तो पता था ए और बी के बीच में कितना है और वो 60 किलोमीटर था। उस ऑब्जर्वर ने समय को नोट किया था कि कितने समय से वो टाउन ए से निकला हुआ है और कितनी देर में पहुँचा। उसने समय निकाला एक घंटा और स्पीड थी, स्पीड तो उसको निकालनी है, डिस्टेंस था 60 किलोमीटर, तो स्पीड आया 60 किलोमीटर प्रति घंटे, 60 kilometre per hour, right, correct. लेकिन मेरा सवाल है, आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, इस स्पीड को एवरेज स्पीड बोलते हैं ना, एवरेज स्पीड बोलते हैं जिसमें आप टोटल डिस्टेंस और टोटल टाइम ले लेते हैं। 60 किलोमीटर पर आ गया, पर आवर आ गया, वेरी गुड। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि इस जर्नी के दौरान क्या उसकी सच में स्पीड हर जगह 60 किलोमीटर पर आवर थी? मतलब 10 मिनट बाद भी 60 किलोमीटर पर आवर थी क्या? 15 मिनट बाद भी 60 किलोमीटर पर आवर से चल रहा था क्या? क्या 40 मिनट बाद भी 60 किलोमीटर पर आवर से था? 50 मिनट बाद भी 60 किलोमीटर पर आवर से था? नहीं, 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 हो ही नहीं सकता। हम आमतौर पर यही कहेंगे हो ही नहीं सकता। हो सक, ये हो सकता है कि 10 मिनट तक उसकी स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर रही हो, फिर अगले 10 या 15 मिनट में उसने स्पीड बढ़ा ली हो, 100 पे भी पहुँचा हो, 100 तक पहुँच गया हो, 110 आया हो, 30 भी हुई हो, 70 भी हुई हो, 80 भी हुई हो, 20 भी हुई हो। इस तरीके से स्पीड आपकी डिफरेंट डिफरेंट है हर इंस्टेंट पे, ऐसा मानकर चलते हैं। और फाइनली उसकी स्पीड बताई जा रही है 60 किलोमीटर। तो 60 किलोमीटर तो एक एवरेज डाटा होता है जो आपको एवरेज दिया गया है, लेकिन हर इंस्टेंट पर स्पीड अलग-अलग हो सकती है, इसलिए हम इंस्टेंटेनियस स्पीड भी निकालते हैं। उसी तरीके से रिएक्शन को कंप्लीट होने में 20 मिनट लगे हैं, सपोज रिएक्शन कंप्लीट होने में सपोज 20 मिनट लगे हैं और आप उसका रेट निकालते हो, तो 20 मिनट के बाद आप रेट निकालते हो, मतलब रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, तो आप ये तरीका अपना रहे हो, रिएक्शन खत्म होने का वेट कर रहे हो। दूसरा, आप किसी भी इंस्टेंट में निकाल रहे हो, मतलब कि रिएक्शन खत्म हुए 10 सेकंड हो गई है, आप किसी भी इंस्टेंट पर रेट निकाल सकते हो। समझ में आ गया? उसे क्या बोलते हैं? इंस्टेंटेनियस रेट। इसका नाम होता है बेटा एवरेज रेट। यहां पर मैंने ब्रैकेट में लिखा एवरेज रेट। ध्यान से देखना बेटा, एवरेज रेट कॉन्सेप्ट क्लियर होना बिल्कुल जरूरी होता है। Average rate and second one is instantaneous rate.
तो आपको समझ में आया, एक तो जर्नी खत्म होने के बाद स्पीड निकाली जाए वो एवरेज स्पीड होती है, वैसे रिएक्शन खत्म होने के बाद रेट निकाला जाए उसे एवरेज रेट बोलते हैं। और किसी भी इंस्टेंट पे स्पीड निकालना है जर्नी में तो उस जर्नी के किसी भी इंस्टेंट पर जो स्पीड निकाली गई है उसको इंस्टेंटेनियस स्पीड बोलते हैं। सिमिलरली रिएक्शन में किसी भी इंस्टेंट पे रेट निकालना है, स्पीड निकालना है, तो उसको इंस्टेंटेनियस रेट बोलते हैं। तो let us talk about first average rate. ध्यान से देखना बेटा, एवरेज रेट। तो एवरेज रेट ध्यान से देखिएगा, this is determined, this is determined by calculating change in concentration, क्योंकि रेट निकालने के लिए बेटा जी चेंज इन कंसंट्रेशन चाहिए होता है। By calculating change in concentration and क्या नोट करके, एंड कैलकुलेटिंग टाइम इंटरवल्स। एक तो क्या चीज निकालनी पड़ती है आपको, चेंज इन कंसंट्रेशन निकालना पड़ता है, और टाइम इंटरवल्स भी आपको पता लगाना पड़ता है। तो इस तरीके से एवरेज रेट निकलता है। एग्जाम्पल के लिए फॉर रिएक्शन, एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन है, R gives us P, average rate is equal to, ध्यान से देखना बेटा, average rate is equal to R है बेटा, आर की टर्म्स में लिखते हैं पहले, ठीक है। तो आर रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज कैसे होती है, डिक्रीज होती है। तो यहां मैंने लिखा चेंज इन, इसका मतलब समझते हो, इसका मतलब समझते हो, डेल्टा मतलब क्या होता है, डेल्टा का मतलब होता है चेंज, और यहां पर ये जो चेंज है ये लार्ज चेंज को दिखाएगा। किसको दिखाता है बेटा, लार्ज चेंज। हाँ, अगर कहीं डी यूज करते हो तो डी यूज करता है very small change, D use होता है वेरी स्मॉल चेंज के लिए। जैसे फिजिक्स में पढ़ते हो, let D L be the length of the wire, let D X be the distance, okay, D S be the displacement. तो डी वेरी स्मॉल के लिए होता है और डेल्टा लार्ज चेंज के लिए होता है। तो यहाँ डेल्टा यूज हो रहा है, ठीक है। चेंज इन, समझ गए, change in concentration of reactant upon change in time, upon change in time. और प्रोडक्ट के टर्म्स में लिखना हो तो इज इक्वल टू, मैंने बताया ना, रिएक्टेंट्स का डिसअपियरेंस रेट और प्रोडक्ट का अपीयरेंस रेट बराबर होता है, is equal to change in concentration of products upon change in time. These square brackets represents molar concentration, we have studied in class 11, तो आपको पता होना चाहिए। क्लियर। इसमें एक चीज मिस कर दिया मैंने, वो आपको ध्यान रखना है, यहां माइनस आएगा, तो रिएक्टेंट्स के टर्म्स में जब एक्सप्रेस करोगे तो माइनस आएगा, या नेगेटिव साइन किसको रिप्रेजेंट करेगा? नेगेटिव साइन किसको रिप्रेजेंट करेगा बेटा? नेगेटिव साइन रिप्रेजेंट्स डिक्रीज या डिसअपियरेंस, डिसअपियरेंस ऑफ रिएक्टेंट्स। तो रिएक्टेंट्स का जो डिसअपियरेंस हो रहा है, रिएक्टेंट्स का जो डिसअपियरेंस हो रहा है या जो डिक्रीज हो रहा है उनकी कंसंट्रेशन में, उसके लिए माइनस आया है। माइनस साइन ये ही चीज एक्सप्रेस करता है, किसी वैल्यू को ये नहीं दिखाता है कि जीरो से कम वैल्यू है, बस माइनस यहां पर एक फिजिकल इंफॉर्मेशन देता है कि भैया ये डिक्रीज है, और यहां प्लस मतलब यहां इंक्रीज है। रेट तो हमेशा पॉजिटिव ही आएगा, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। क्लियर? ऐसे एवरेज रेट को एक्सप्रेस किया जाता है। ये तो सिंपल सा एग्जाम्पल था, कोई और एग्जाम्पल लेते हैं, कोई और एग्जाम्पल लेते हैं बेटा। <clears throat> I hope सबको सिंबल्स क्लियर हैं कि सर सिंबल्स के तौर पर दो सिंबल यूज करेंगे, एक डेल्टा और एक डी। तो डेल्टा सर यूज करेंगे जब लार्ज चेंज होगा और डी सर यूज करेंगे जब वेरी स्मॉल चेंज होगा। आप सर एवरेज रेट में लार्ज चेंज यूज कर रहे हैं because पहले रिएक्शन यहां थी, अब खत्म होकर यहां पहुंच गई है, तो चेंज लार्ज ही माना जाएगा ये। और एवरेज रेट रिएक्शन खत्म होने के बाद ही निकाली जाती है, रिएक्शन यहां से चलकर यहां पहुंचेगी तभी एवरेज रेट निकालेंगे, तो ये चेंज बहुत ज्यादा है, ठीक है, इसलिए सर ने डेल्टा यूज किया है। हाँ सर कभी इंस्टेंटेनियस रेट यूज करेंगे, किसी इंस्टेंट पर यूज करेंगे तो सर जरूर डी यूज करेंगे, because किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे निकालना मतलब चेंज ना के बराबर, ठीक है, वेरी स्मॉल चेंज। ओके, ध्यान से देखना बेटा, कोई सेकंड एग्जांपल लेते हैं, वो फर्स्ट एग्जांपल डाल देना आर गिव्स अस पी, ठीक है। तो सेकंड एग्जांपल कुछ ऐसा सा है कि two A plus two A से भी शुरू नहीं करते हैं, ऐसे शुरू कर देते हैं। <clears throat> A plus B gives us C plus D, बहुत सिंपल। तो यहाँ एवरेज रेट क्या होगा, ऐसे कह देता है वो, express its, express its average rate, किसका एवरेज रेट एक्सप्रेस करिए बताइए। तो ए और बी यहां बेटा रिएक्टेंट है और सी और डी यहां पर क्या है, प्रोडक्ट्स हैं। तो यहां पर सवाल का जवाब क्या होगा, तो आप कहोगे एवरेज रेट जो है, एवरेज रेट जो है एबीजी डॉट रेट मतलब एवरेज रेट जो है ए की टर्म्स में पूछोगे तो चेंज इन, ध्यान देखना भी, change in concentration of A upon change in time minus sign. Minus sign किसको रिप्रेजेंट करता है, रिएक्टेंट्स के डिसअपियरेंस को, और ए रिएक्टेंट है इसलिए उसके साथ माइनस आया। Is equal to B भी उसी रेट से डिसअपियर होगा, change in concentration of B upon change in time minus sign.
Is equal to, आप प्रोडक्ट की टर्म्स में बताते हैं, प्रोडक्ट उसी रेट से अपीयर भी होंगे, मतलब change in concentration of C upon change in time is equal to change in concentration of D upon change in time. Now I'm not using, not putting any negative sign in C and D because C and D belong to products और प्रोडक्ट्स अपीयर होते हैं, बनते हैं, बढ़ते हैं, इसलिए प्लस, रिएक्टेंट्स डिसअपियर होते हैं, डिक्रीज होते हैं, इसलिए यहाँ पर माइनस। ठीक है, क्लियर? ओके, थर्ड एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान देना, थोड़ा थोड़ा सा मुश्किल कर देते हैं क्योंकि जरूरी नहीं है ना सारी रिएक्शंस में कॉफिशिएंट वन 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 ही हो। स्टोइकियोमेट्रिक कॉफिशिएंट जरूरी नहीं है वन वन हो, स्टोइकियोमेट्रिक कॉफिशिएंट्स कुछ और भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए ये आ जाए two A plus B gives us three C, ऐसा आ जाए, तो यहाँ एवरेज रेट क्या होगा, ऐसे बोल दे आपको एक्सप्रेस इट्स एवरेज रेट, इसका एवरेज रेट एक्सप्रेस करिए। तो सॉल्यूशन में क्या करेंगे, आप कहेंगे कि जो एवीजी रेट होता है यानी एवरेज रेट होता है, वो अगर आप ए के टर्म्स में पूछोगे तो change in concentration of A upon change in time. अभी टू को इग्नोर करो, ठीक है, माइनस साइन आएगा, is equal to change in concentration of B upon change in time, ठीक है, माइनस साइन आएगा, इज इक्वल टू सी के टर्म्स में लिखो, is equal to change in concentration of C upon change in time, plus three को इग्नोर करो अब, ठीक है। अब चलो मुझे बताओ कि ए और बी में अगर मैं रिलेशन आपसे पूछूं, अब कोफिशिएंट आ गया, उसको फिर मैं याद करवाने की कोशिश करूंगा आपको कि आपको याद ही हो जाए ये चीज। ए जो है बी से डबल डिसअपियर हो रहा है, ए जो है बी से डबल डिसअपियर हो रहा है, ऐसे कह सकता हूं, या ऐसे कह सकता हूं सी बी से ट्रिपल रेट पे अपीयर हो रहा है। बी जिस रेट से डिसअपियर हो रहा है सी उससे तीन गुना रेट से अपीयर हो रहा है, या ऐसे कह सकते हो इन दोनों में रिलेशन बनाऊं तो बी जिस रेट से डिसअपियर हो रहा है ए उसके दुगने रेट से डिसअपियर हो रहा है। तो मैं रिएक्टेंट्स के लिए डिसअपियर वर्ड यूज करूंगा, प्रोडक्ट्स के लिए अपीयर वर्ड यूज करूंगा। तो मैं ऐसे कह सकता हूं क्या कि अगर ए, ए अगर यहां मैं वन कर दूं, वन, मतलब कि मैं ये कह रहा हूं कि ए अभी बी के रिस्पेक्ट में टू टाइम्स डिसअपियर हो रहा है। कितने टाइम्स बेटा डिसअपियर हो रहा है? टू टाइम्स डिसअपियर हो रहा है। और इनके बीच में रिलेशन बनाना हूं मुझे, मतलब मैं कह रहा हूं कि रेट ऑफ, ध्यान देखो एक बार, rate of disappearance of, short में लिख रहा हूं, ऑफ बी समझाने के लिए, sorry of A is 2 times of rate of disappearance of B. ये क्लियर हो रहा है? देखो पहले इन दोनों को, यही रिलेशन है कि ए जिस रेट से डिसअपियर हो रहा है वो बी का 2 गुना है, बी से 2 गुना है ए डिसअपियरेंस रेट, ठीक है। तो अगर बी का डिसअपियरेंस रेट मुझे निकालना हो, ध्यान इधर देखो, बस इधर नोट करने की जरूरत नहीं, इधर देखो ध्यान से। अगर मुझे rate of disappearance of B बताना तो 2 नीचे आ जाएगा, 2 कहां आ जाएगा बेटा, नीचे। तो ये क्लियर हुआ। ये 2 इधर भी लिख सकते हो आप, लेकिन ऊपर आ जाएगा यहाँ। याद करने के लिए क्या करोगे, अब ये 2 ए के साथ ही है ना, तो ए के साथ ही याद रहेगा हमें। अगर ये 2 ए के साथ है तो ए के साथ ही याद रहेगा, बस मल्टीप्लाई में नहीं आएगा 2, डिवाइड में आएगा 2, तो 1 बाय करके लिख दो। समझ में आ गया 1 बाय क्यों आया? कोशिश करना समझने की, नहीं तो याद करो ये तो सीधे। बी के साथ स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 है तो कोई दिक्कत नहीं है, सी के साथ 3 है तो 1 बाय करके लिख दो, 1 बाय 3, 1 बाय 3। क्लियर? एक क्वेश्चन कर लेते हैं बेटा इस पे, थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। कहता है calculate rate of disappearance, rate of disappearance of ammonia gas, reaction given होगी, ठीक है। Calculate rate of disappearance of ammonia gas if rate of appearance of NO is 4 into ten raised power minus 4, unit आप जानते हो ना रेट की बेटा, mole litre inverse second inverse. ये क्वेश्चन है, रिएक्शन गिवन है N S three plus O two N O plus S two, and reaction must be completely balanced बेटा, ठीक है, क्योंकि कोएफिशिएंट्स का रोल होता है। तो एन बी टू हो गए, एन बी टू हो गए, हाइड्रोजन 6 हो गए, यहाँ भी 6 हो गए, ऑक्सीजन यहाँ 2 है, यहाँ 2 और 3 5 है, तो यहाँ फाइव बाई टू हो जाएगा। ये रिएक्शन है। देखते हैं कितना कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका। ऊपर वाली चीज़ मिटा देता हूँ, ऊपर वाली चीज़ें मिटा देते हैं, ध्यान से देखना बेटा। <clears throat> तो सॉल्यूशन करिए इसका, क्या होना चाहिए आपके हिसाब से।
Rate of disappearance of NH3 gas, rate of disappearance of NH3 gas निकालना है और आपको रेट ऑफ अपीयरेंस दे रखा है NO का, यानी ना हमें पानी से लेना देना, ना हमें ऑक्सीजन से लेना देना। फिर से, ना हमें पानी से लेना देना, ना हमें ऑक्सीजन से लेना देना। रियल लाइफ में तो जरूरत है बेटा, ठीक है, रियल लाइफ में जरूरत है, रिएक्शन में जरूरत नहीं है मेरे को। जो डाटा मुझसे मांगा है, तो मुझसे डाटा मांगा है NH3 का, दिया हुआ है NO का, तो NO और NH3 में ही रिलेशन देखना है, ये गए भाड़ में, ठीक है। देखो तो मैं यहां ऐसे लिख सकता हूं, here rate of reaction is equal to minus half. Minus क्यों लगा, माइनस क्यों लगा? क्योंकि सर रिएक्टेंट की बात करने वाले हैं। हाफ क्यों लगा? कोफिशिएंट टू है, वन बाय करके लिखना है। समझाया था मैंने आपको अभी कि वन बाय करके क्यों लिखना है। Change in concentration of NH3 upon change in time is equal to, हमें ऑक्सीजन से लेना देना नहीं है बेटा, लिख सकते हो आप, लेकिन आप सीधे NO की बात करो, is equal to one by two क्यों आया, वन बाय टू क्यों आया? बिकॉज <clears throat> प्रोडक्ट्स में है, प्रोडक्ट में कॉफिशिएंट टू है NO के साथ, तो वन बाय टू आया। Okay, NO, change in concentration of NO upon change in time. Okay, clear. आपको NH3 का डिसअपियरेंस रेट निकालना है और आपको NO का अपीयरेंस दे रखा है। मेरा सवाल आपसे ये है, ये जो रेट ऑफ अपीयरेंस NO का दे रखा है, इसमें हाफ भी इंक्लूडेड है या सिर्फ इतना है? ये है या पूरा है? सिर्फ ये है, क्योंकि यही रिप्रेजेंट करते हैं अपीयरेंस को, हाफ तो कोफिशिएंट की वजह से आया है। समझ में आ गया? तो जो आपको अपीयरेंस डिसअपीयरेंस दिया जाता है बेटा, इसमें स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो कि फॉर्मूले में आता है वो इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। ध्यान रखना, बच्चे गलती कर जाते हैं, ये तो फिर भी बेसिक सवाल है। तो ये दोनों आपस में बराबर हो सकते हैं। तो ये बात सही है क्या कि आपको जो निकालना है वो क्या है, निकालना क्या है बेटा इनमें से आपको, इनमें से क्या निकालना है आपको, NH3, change in concentration of NH3 upon change in time, minus वाली चीज ये निकालना है। मुझे कैसे पता ये निकालना है? क्योंकि उसने बोला था rate of disappearance of NH3, तो सर माइनस भी इंक्लूड करना है। बिल्कुल बेटा, डिसअपियरेंस ही को तो माइनस रिप्रेजेंट करता है, तो हमें ये चीज निकालनी है, सिर्फ ये चीज निकालनी है। इसका मतलब आप इसको ऐसे लिख सकते हो, कैसे आए? टू से टू कट गया, टू से टू कट गया। अब ये वैल्यू निकालनी है, ये वैल्यू गिवन है, कितनी वैल्यू है बेटा ये? Four into ten raised power minus four mole litre inverse second inverse. अरे ये तो बराबर ही आ गया बिल्कुल। कर लोगे? बोलो बेटा, कर लोगे? चलिए आपके पास आज असाइनमेंट भेजूंगा मैं, ठीक है, जिसमें क्वेश्चंस होंगे आपके एवरेज रेट और इंस्टेंटेनियस रेट से बिलोंगिंग, तो वो आपको अच्छे से करना है, ठीक है। तो एक बेसिक सवाल मैंने आपको समझा दिया, कुछ सवाल आपके लिए होंगे जो आपको ट्राई करने हैं। तो बात समझ में आई एवरेज रेट की। अच्छा, एवरेज रेट में डीमेरिट क्या है? मतलब कि मान लीजिए एक क्वेश्चन ये हो, ध्यान देना question, calculate the average rate of a reaction, calculate the average rate of a reaction if that reaction, if that reaction takes 15 seconds to change concentration from 5 mole per liter से 2 मोल पर लीटर। मतलब रिएक्शन को 15 सेकंड लगते हैं कंसंट्रेशन को पंद्रह, 5 मोल पर लीटर से 2 मोल पर लीटर। किसकी कंसंट्रेशन समझ गए ना बेटा? रिएक्टेंट्स की। बड़ा बेसिक सा सवाल है कि कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स का चेंज किया जाता है 5 मोल पर लीटर से 2 मोल पर लीटर और उसमें 15 सेकंड लगते हैं, तो आपको एवरेज रेट बताना है, ठीक है, 15 सेकंड। इस सवाल को ऐसे भी कहा जा सकता था कि जो कंसंट्रेशन है 5 मोल पर लीटर, ये मान लीजिए, अ, 10 सेकंड पे है, ठीक है, और जो 2 मोल पर लीटर है वो 25 सेकंड्स पे है, तो कितना समय लगा है? 25 लिखोगे क्या? 10 सेकंड पर 5 मोल पर लीटर है और 25 सेकंड पर 2 मोल पर लीटर है। मान लो ऐसा सवाल होता तो ना तो टाइम इंटरवल 10 होता, ना टाइम इंटरवल 25 होता, टाइम होता 10 से 25 कितना है? 15, 25 माइनस 10। समझ में आ गया? ऐसे सवाल भी हो सकता है, तो ध्यान रखना, ना 10 रखना है ना 25 रखना है, 10 और 25 के बीच में जो अंतर है बेटा जी वही रखना है। कितना अंतर है? 15 का, तो 15 रखना है। अब यहां सीधा ही बोला हुआ है 15 सेकंड, तो एवरेज रेट क्या आएगा?
बताइए क्या आएगा? चेंज इन कंसंट्रेशन, जिसको आप लिखते हो change in concentration of reactant upon change in time. Now change in concentration of reactant is 5, sorry minus, क्या आएगा बताओ बेटा? फाइनल माइनस इनिशियल। अब 2 हो गया है, पहले 5 था, upon change in time. Change in time 15 second लगे हैं, 15 सेकंड लगे हैं तो सीधे 15 रखना है, यानी 15 माइनस 0, ठीक है। तो इसको चेंज करोगे तो, अ, 2 में से 5 गया 3, माइनस 3, ये डेल्टा तो आएगा ही नहीं, चेंज लिख रहे हो आप, 2 माइनस 5 माइनस 3 और 15, तो यह हो जाएगा माइनस 3, माइनस बाहर है तो 3 हो जाएगा अपॉन 15, तो 1/5 मतलब 0.2 mole litre inverse second inverse, ठीक है। समझ में आ गया ना? ये सवाल मैंने इसलिए आपको दिया है कि अब 5 मोल पर लीटर से 2 मोल पर लीटर हो गया तो वैल्यूज आपको रखने आनी चाहिए कि 5 माइनस 2 नहीं, 2 माइनस 5, क्योंकि फाइनल वैल्यू 2 है, इनिशियल वैल्यू 5, तो अंदर माइनस जनरेट होगा, बाहर माइनस से माइनस कट जाएगा, इसलिए रेट प्लस में ही आएगा, चाहे कुछ भी दिया हो। क्लियर है? क्लियर है? हाँ, तो इस सवाल को एक बार नोट कर लो फटाक से। इस सवाल में अब चेंज करूंगा, इस सवाल में क्या चेंज करूंगा कि ऐसे लिख दिया जाएगा, calculate the average rate of the reaction if that reaction, यूं दे देता हूं मैं, if in that reaction reaction, reactant has, reactant has 5 mole per liter at time is equal to 10 seconds and has 2 mole per liter at time is equal to 25 seconds. तो बताइए सॉल्यूशन क्या दोगे? सॉल्यूशन दोगे कि जो आप एवरेज रेट पूछ रहे हो सर, वो आएगा change in concentration of reactant upon change in time. तो रिएक्टेंट जो है सर वो 5 से 2 हुआ है, इसका मतलब 2 माइनस 5, क्लियर बेटा? और नीचे आएगा बेटा change in time. Change in time मतलब 10 सेकंड पे था, 25 सेकंड पर आ गए हो, यानी 25 माइनस 10। अब ये सोल्व करोगे तो ऊपर माइनस तीन, तीन आ जाएगा और नीचे 15, एक बटा पाँच मतलब 0.2 mole litre inverse second inverse.
क्लियर हो गया? तो टाइम सीधे भी दे सकता है, टाइम ऐसे भी करके दे सकता है, तो आप ध्यान रखना। क्लियर? चलिए अब इस सवाल को मिटाने के बाद एक क्वेश्चन उठाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये उठता है, क्या एवरेज रेट निकालना सही है? क्या एवरेज रेट निकालना सही है? क्या 10 सेकंड से 25 सेकंड तक, यानी जो 15 सेकंड का गैप है उसमें आपका जो रेट है वो 0.2 आया, कैलकुलेट किया। क्या जब 25 से 50 सेकंड, यानी सॉरी आप 15 का गैप रखते हैं, 25 से अगर आप 40 तक जाते हो, अब 25 सेकंड से अगले 40 सेकंड तक जाते हो, तो क्या रेट 0.2 ही आएगा? सोच के देखिए, सोचिए कि रेट जो 15 सेकंड में आपने 0.2 निकाला है, क्या हर 15 सेकंड में रेट 0.2 ही होगा? जैसे जो जर्नी है, बंदा टाउन ए से टाउन बी जा रहा है, उसकी स्पीड शुरू में 40 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है, उसने 15 सेकंड में खींच दी इतनी स्पीड, तो क्या हर 15 सेकंड में उसकी 40 किलोमीटर प्रति घंटे स्पीड होगी? जरूरी है? बिल्कुल नहीं। एक फैक्ट बताता हूं फिर आंसर देना मुझे, ठीक है, अभी ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ध्यान से सुनो, मैं और मेरा वो फैक्ट सुनिए बेटा। जो रिएक्शन होती है ना, काफ़ी रिएक्शंस तो ऐसी होती हैं जो शुरू में स्लो होती हैं और बाद में फास्ट हो जाती हैं। काफ़ी ऐसी रिएक्शंस होती हैं जो शुरू में फास्ट होती हैं, बाद में स्लो हो जाती हैं। तो इसका मतलब तो यही है ना कि रेट तो सेम है ही नहीं। अब जो रिएक्शन शुरू में, शुरू में जो स्लो है तो शुरू में उसका रेट कुछ और है, बाद में वो फास्ट हो गई तो बाद में रेट कुछ और है। एवरेज रेट तो कंक्लूड करके निकालते हैं ना। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि जो इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम होता है उसमें इक्वल रेट नहीं होता है, उसमें इक्वल रेट नहीं होता है, रेट वेरी करता है, इसलिए एवरेज रेट निकालना नहीं चाहिए। इससे बढ़िया है दो टाइम इंटरवल्स के दौरान बीच में जो रेट निकालते हैं उससे अच्छा है किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे ही रेट निकाला जाए, किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे ही रेट निकाला जाए। तो अपनी लैंग्वेज में लिख लेना बेटा, ये आपको समझ में आना चाहिए कि average rate, we do not use average rate generally because average rate is determined between two time intervals and between these two time intervals rate, rate determined is not constant as it will be calculated in equal intervals of time. अगर आप उसी रेट को इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम में निकालोगे तो वो रेट बराबर नहीं आएगा। समझ में आ गया? तो आप ये मान के चलिए कि रिएक्शंस यूनिफॉर्म मोशन की तरह नहीं है कि इक्वल इंटरवल्स में इक्वल डिस्टेंस कवर करें, इक्वल इंटरवल्स में इक्वल रेट रहे, ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा नहीं होता है। इसलिए हम पर्टिकुलर इंस्टेंट पे रेट निकाल लें वो बेटर रहेगा। तो उसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस रेट। अब बारी आ गई है सेकंड वाले टर्म की, फर्स्ट टर्म हम पढ़ चुके हैं, अब बारी आ गई है इंस्टेंटेनियस रेट की।
इंस्टेंटेनियस रेट। अब इंस्टेंटेनियस रेट क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। इंस्टेंटेनियस रेट क्या होता है? किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे रेट निकालना इंस्टेंटेनियस रेट होता है, इंस्टेंटेनियस रेट होता है। जैसे इंस्टेंटेनियस स्पीड होती है, किसी पर्टिकुलर टाइम पे, पर्टिकुलर टाइम पे कितना डिस्टेंस कवर्ड हो चुका है, कितना डिस्टेंस कवर हो चुका है और कितना समय लगा है उस पर्टिकुलर इंस्टेंट तक, उसको बोलते हैं कैलकुलेटेड स्पीड को इंस्टेंटेनियस स्पीड। ठीक है, मैथमेटिकली अगर आप समझें, अगर आपको समझ में आए तो जब आप एवरेज स्पीड निकालते हैं ना, उसमें जो डेल्टा टी होता है चेंज इन टाइम, अगर वो क्लोज टू जीरो हो, मतलब समय में जो चेंज है वो नेग्लिजिबल हो, यानी आप पर्टिकुलर इंस्टेंट पे निकाल रहे हो, तब तो डेल्टा टी लगभग जीरो ही होगा, राइट, तब वो इंस्टेंटेनियस रेट कहलाता है। मतलब कि दिस रेट इज डिटरमाइंड, पहले तो ये लाइन लिखो आप, this rate is determined at any instant of time. और हम चैप्टर में आगे इसी रेट से डील करने वाले हैं। एवरेज रेट को हम हाथ जोड़कर उसको विदाई देंगे, उसको कहेंगे आपका पधारने का बहुत बहुत धन्यवाद, हम आपको आगे लेकर नहीं जा सकते। हाँ, आपके बारे में कोई न्यूमेरिकल आता है, आपका नाम लेकर कोई पूछेगा तो आपको सम्मान दिया जाएगा, सम्मान के साथ उस सवाल को हल किया जाएगा। लेकिन कोई प्रैक्टिकली पूछेगा, कॉन्सेप्चुअली पूछेगा कि आपको पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, तो मैं उसको हाथ जोड़कर मना कर दूंगा कि प्लीज़ एवरेज रेट नहीं पढ़ें। एवरेज रेट निकालना मूर्खता होती है, बिकॉज पर्टिकुलर टाइम पर, यानी जो टाइम इंटरवल्स, दो टाइम इंटरवल्स में जो आप रेट कैलकुलेट करते हैं वो रेट बदलता रहता है, इसलिए आप एवरेज रेट ना निकालें। हाँ, सवाल आता है एवरेज रेट पे तो सवाल को सम्मान के साथ हल जरूर किया जाएगा, लेकिन चैप्टर में कॉन्सेप्चुअली अगर आप देखो तो चैप्टर में हम इसी रेट को लेकर आगे बढ़ेंगे। Instantaneous rate is also called differential rate. Differential rate, इसको डिफरेंशियल रेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो instantaneous rate is also called differential rate. अगर डिफरेंशियल रेट कोई पूछ रहा है तो differential rate is none other than instantaneous rate, and this rate is determined at any instant of time. Clear? Clear है? यानी फॉर अ रिएक्शन, ध्यान देना बेटा, for a reaction R gives us P, तो एवरेज रेट तो क्या होता है, एवरेज रेट तो क्या होता है बेटा, क्या होता है बताइए? Change in concentration of R upon change in time minus is equal to product की टर्म्स में change in concentration of products upon change in time plus. तो मैंने आपको बताया था ये, ये वाला साइन तब यूज करते हैं जब चेंज बहुत ज्यादा हो, लेकिन इंस्टेंटेनियस रेट में तो आप पर्टिकुलर इंस्टेंट पे निकालोगे तो चेंज ना के बराबर हुआ होगा, क्योंकि आप खत्म होने का वेट नहीं कर रहे हो कहीं भी। मान लो रिएक्शन यहाँ से यहाँ तक गई है, आपको यहीं रेट निकालना है, तो ये चेंज जो है वो ना के बराबर है एज कंपेयर टू पूरे के। तो डेल्टा यूज ना करते हुए थोड़ा मीनिंगफुल दिखाने के लिए हम डी यूज करेंगे। मतलब अगर मुझसे इंस्टेंटेनियस रेट पूछा गया, इंस्टेंटेनियस रेट पूछा गया तो माइनस ऑफ यहाँ डेल्टा की जगह डी बस upon sorry with reactant and change in time. समझ में आ गया? मैथमेटिकली ऐसे कहते हैं जिसको मैथमेटिक्स जिसकी अच्छी है, नहीं तो ये याद कर लो सीधे। जब delta T close to zero होगा तब उसको डी टी बोलेंगे। <laughs> ठीक है, समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। Minus D R by D T is equal to product में दिखाना हो तो change in concentration of product upon change in time. बोलने में तो कोई अंतर ही नहीं आया, जब एवरेज रेट को बोलता हूं तो भी वही साउंड आएगा आपको, और इंस्टेंटेनियस बोलूंगा तो भी वही साउंड आएगा। हाँ, बस सिंबल्स का फर्क देख रहे हो, यहाँ डेल्टा, क्योंकि आप यहां से यहां तक जाओगे तब एवरेज रेट निकालोगे तो चेंज बहुत ज्यादा, और इंस्टेंटेनियस रेट इस जर्नी में कहीं भी रेट निकाल दूं तो यहां तक भी पहुंचा हूं तो भी ये चेंज उसके मुकाबले ना के बराबर है। तो मीनिंगफुल दिखाने के लिए डेल्टा यूज ना करते हुए डी यूज किया। जैसे एवरेज रेट के सवाल सोल्व करने हैं वैसे इंस्टेंटेनियस के भी करने हैं, बस सिंबल यहां पर डी आएगा। क्लियर है? Very clear? Okay, तो ये इंस्टेंटेनियस रेट है, ठीक, क्लियर है बेटा। अब इंस्टेंटेनियस रेट के लिए भी एक और कोई क्वेश्चन कर लेते हैं, कोई क्वेश्चन करा देता हूं मैं तुम्हें। आ से, आ, N two plus three S two gives us two N S three. N two plus three S two gives us two N S three. Express its differential rate. Express its differential rate. Express its differential rate. इसका डिफरेंशियल रेट निकालें। तो मुझे बताइए डिफरेंशियल रेट इसका क्या होगा? Differential rate means instantaneous rate. तो क्या होगा बताइए? डिफरेंशियल रेट और इंस्टेंटेनियस रेट एक ही बात है, is equal to, in terms of N two बताओ, डी लगाओगे डेल्टा लगाओगे, डी लगाओगे डेल्टा लगाओगे, डी लगाऊँगा सर, डेल्टा नहीं लगाऊँगा, डी लगाऊँगा। Yes, change in concentration of N two upon change in time minus sign, क्योंकि सर रिएक्टेंट है, is equal to change in concentration of S two upon change in time. यहां सर वन बाय थ्री आएगा सर। वन बाय थ्री क्यों आया? बिकॉज मैंने तुम्हें समझाया था कोफिशिएंट्स को वन बाय थ्री लिखना पड़ता है, one by three is equal to, अब इसके टर्म्स में बता दो, change in concentration of ammonia upon change in time one by two. Clear है? क्लियर है? ओके, चलिए तो अब बेटा एवरेज रेट और इंस्टेंटेनियस रेट सभी बच्चों को क्लियर है, सबको समझ में आ गया कि एवरेज रेट कब निकालते हैं, इंस्टेंटेनियस रेट कब निकालते हैं। हाँ, न्यूमेरिकली जब आप चलते हो, मैथमेटिकली जब चलते हो तो आपको दोनों में कोई अंतर नहीं दिखता, बस अंतर दिखता है तो सिंबल्स का। जैसे एवरेज रेट निकाला वैसे ही इंस्टेंटेनियस रेट भी निकालते हैं, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। बस कॉन्सेप्ट अपना ध्यान रखना, किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे रेट निकाला जाता है तो इंस्टेंटेनियस रेट होता है, that is far far better than कि हम दो टाइम इंटरवल्स के बीच में रेट निकालें, ठीक है। चलिए तो अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर लेते हैं एक बार, ग्राफिकली भी देख लेते हैं एवरेज रेट और इंस्टेंटेनियस रेट में क्या फर्क है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन लिख लीजिए, graphical representation of average rate, ऐसे लिख लेते हैं बेटा, एवरेज इंस्टेंटेनियस से पहले of rate of a reaction, इसमें दोनों रेट आ गए ना, एवरेज भी इंस्टेंटेनियस भी, ग्राफ में दिखा दूँगा। Graphical representation of rate of a reaction in terms of reactants, in terms of reactants and in terms of products, and in terms of products. Graphical representation of rate of reaction in terms of reactants and in terms of products. ध्यान से देखना, ये लाइन हम सब जानते हैं, rate of reaction in terms of reactants, in terms of reactants is equal to decrease in concentration of reactant. क्यों बेटा, अपॉन में क्या आएगा, टाइम टेकन, अपॉन में क्या आएगा, टाइम टेकन, मतलब तो अगर मैं यहां टाइम ले लूं, रिएक्टेंट के रेट को रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे टाइम चाहिए, कंसंट्रेशन चाहिए, यहां कंसंट्रेशन ले लूं, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ये इस तरफ ज्यादा हो रहा है, ये इस तरफ ज्यादा हो रहा है, ये ओरिजिन जीरो। तो मुझे बताइए जब शुरुआत की थी, जब इनिशियल था, तब हम जीरो पर होते हैं टाइम ओरिजिन पे यहां पर, तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बताइए मिनिमम थी या मैक्सिमम थी जब टाइम जीरो था? बताइए मैक्सिमम थी, तो यहां कहीं थी, मान लीजिए यहां कहीं थी, ठीक है, इसको मैं बोल देता हूं इनिशियल कंसंट्रेशन, राइट। अब जैसे जैसे समय बढ़ेगा ये कम होता जाएगा, देखो कंसंट्रेशन घटती जा रही है टाइम बढ़ते बढ़ते, ये देखो, क्लियर क्लियर है। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा? डिक्रीज को, decrease in concentration of reactant with passage of time, with passage of time, clear है। तो ये, ये जो कर्व है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? एवरेज रेट को। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? एवरेज रेट को। रेट की कौन सी वे को? एवरेज रेट को। अब but at any instant of time rate is called, या rate determined is called, rate determined is called instantaneous rate. Instantaneous rate. Example के लिए इसी ग्राफ को अगर मैं बना दूं, यहां क्या लेना है? टाइम। यहां क्या लेना है बेटा? कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स, राइट। ये देखो, ये देखो, तो ग्राफ आपने ऐसे बनाया था कि टाइम जीरो पर कंसंट्रेशन मैक्सिमम है और समय बढ़ेगा तो ये घटेगा, समय बढ़ेगा तो ये घटेगा, ठीक है, घटते घटते जीरो भी हो जाएगा। तो किसी भी पॉइंट पे, किसी मान लो आपको इस पॉइंट पे निकालना है, तो इस पॉइंट पे कंसंट्रेशन कितना है, यानी कर्व के इस पॉइंट पर कंसंट्रेशन कितना है, इतना है। तो this is concentration, this is time. तो इस पॉइंट पे अगर आपको इंस्टेंटेनियस रेट बताना है ग्राफिकली, तो आप इस पर टेंजेंट बना दें। क्या बना दें बेटा? टेंजेंट बना दें। इस पॉइंट पर क्या बना देंगे आप? टेंजेंट बना देंगे। ये देखो टेंजेंट बना दें, ठीक है। और मान लीजिए इसको यहां पर कॉन्टेक्ट कर दूं और इसको बढ़ाकर यहां पर कॉन्टेक्ट कर दूं, तो ये स्लोप बन गया। ये, ये क्या है? ये क्या है? स्लोप है। ये क्या है? स्लोप है, ठीक है। तो स्लोप की जो भी लेंथ होगी, Slope of the curve is equal to instantaneous rate. Slope of the curve is equal to instantaneous rate. किसी भी पॉइंट पे, किसी भी पॉइंट पर क्या ड्रॉ कर दो, टेंजेंट ड्रॉ कर दो, उस पॉइंट पे आपको क्या मिल जाएगा, instantaneous rate by determining the slope. ये आपको ध्यान रखना है। तो this curve represents average rate and this represents instantaneous rate at this point, at this point. यानी मान लीजिए पी पॉइंट है तो instantaneous rate at P point, ठीक है। और मैथमेटिक्स में आप जानते हो स्लोप ऑफ द कर्व, जो स्लोप ऑफ द कर्व होता है it is also equal to tangent theta, also equal to tangent theta if this is theta, ठीक है, टेंजेंट थीटा, समझे। और मैथमेटिकली टेंजेंट थीटा अगर आप इस डायग्राम में देखो, टेंजेंट थीटा किसके बराबर होगा, तो मान लीजिए ये ओ है, ये ए है, ये बी है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी O B by O A. मान लीजिए ग्राफ से सवाल आ जाए इसलिए बता रहा हूं मैं आपको, ग्राफ अच्छे से पढ़ना होता है, ऐसे नहीं ऐसे पढ़ लिया और चलती है, नहीं नहीं, गलत बात है। आपको पता होना चाहिए ग्राफ पढ़ा है तो उस ग्राफ से इंफॉर्मेशन निकालनी कैसे है। तो मान लीजिए आपको इस पॉइंट, मान लीजिए ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, आपको इस पॉइंट पर इंस्टेंटेनियस रेट निकालना है, स्लोप बना दो। स्लोप बनाकर अगर आपको एंगल दिया हो तो ऐसे कर लो, नहीं तो आपको साइड की वैल्यूज, ये वैल्यूज हो तो आप ये वैल्यूज रख दो तो भी स्लोप आ जाएगा, ठीक है। स्लोप आ जाएगा तो इंस्टेंटेनियस रेट भी आ जाएगा। तो ये तो हुआ बेटा रिएक्टेंट्स के टर्म्स में, ठीक है। तो रिएक्टेंट के टर्म्स में रिएक्टेंट घटेगा टाइम के साथ, दिखा दिया, but this curve is average rate. Instantaneous rate तो किसी पर्टिकुलर टाइम पे निकलेगा, इस पॉइंट पर निकालना है तो यहाँ पर स्लोप बना दो, इस पॉइंट पे निकालना है तो यहाँ पर स्लोप बना दो, क्लियर है। स्लोप बना दो, टेंजेंट बना दो उस पॉइंट पे, ओके। क्योंकि इंस्टेंटेनियस रेट तो होल तो आप दिखा ही नहीं सकते ना, हर पॉइंट पर अलग-अलग होता है वो तो। तो ह-, किसी भी पॉइंट पे निकालना है तो उसी पॉइंट पर आपको कर्व पर क्या बनाना होगा, tangent. Now in terms of products, in terms of products rate is equal to increase in concentration of product upon time taken. यानी अगर मैं ग्राफ बना दूं तो अगर मैं यहाँ टाइम ले लूँ, यहाँ टाइम ले लूँ और यहाँ ले लूँ बेटा कंसंट्रेशन, क्या ले लूँ बेटा यहाँ कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स, तो मुझे बताओ प्रोडक्ट्स की कंसंट्रेशन ऐसे, तो यहाँ ओरिजिन है। जब समय जीरो था तो प्रोडक्ट्स थे नहीं थे, रिएक्टेंट तो बहुत थे, प्रोडक्ट नहीं थे। जैसे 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 समय बढ़ता गया प्रोडक्ट बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, और एक टाइम ऐसा आया जब प्रोडक्ट बनने कांस्टेंट हो गए। ऐसे ही बताओगे ग्राफ। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? एवरेज रेट को। अगर मान लीजिए यहाँ कोई पॉइंट बना दूं मैं पी पॉइंट, तो इस पे क्या ड्रॉ कर दिया मैंने? टेंजेंट। क्या ड्रॉ कर दिया बेटा? टेंजेंट, और ऐसे मिला दिया, ठीक है, ये स्लोप हो गया। तो ये पॉइंट पी किसको रिप्रेजेंट करता है? समझ गए ना, ये theta O A O B, तो ये, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? Instantaneous, instantaneous rate at P point. तो I hope everything is clear to you, what is CHEMICAL KINETICS, what we are dealing in CHEMICAL KINETICS, what is rate of a reaction in terms of reactants, in terms of products, how do we express rate by two ways, by com-, uh, after completion of reaction or in between. After completion of the reaction we calculate average rate, and in between we calculate at any instant instantaneous rate. What is the demerit in average rate? I have told you, and the graphical representation of rate in terms of reactants and in terms of products. I hope सबको क्लियर है। तो आज का लेक्चर आज यहीं खत्म होता है। अगले लेक्चर में आपको मैं बताऊंगा कि रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स को कंसंट्रेशन के अलावा प्रेशर में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं और तब रेट को कैसे लिखना है। Thank you.